जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो के साथ। मैं हूं Sanjeev Kainthla और आप देख रहे हैं Him Educare YouTube channel. तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग सभी जानते हैं, हिमाचल प्रदेश पुलिस कांस्टेबल का जो एग्ज़ाम होना था 20 मार्च 2022 को, अब वो है एक्सटेंड हो चुका है। अब वो 27 मार्च 2022 को होने वाला है। तो दोस्तों, ये हो सकता है फाइनल डेट होगी, तो आप सभी लोगों को अभी तैयारी नहीं छोड़नी होगी। लगातार दोस्तों अब आपके लिए मैं वीडियो बनाऊंगा हिमाचल प्रदेश पुलिस कांस्टेबल के लिए, ताकि आपकी जो तैयारी है वो और अच्छे से हो सके, आप उसको क्वालिफाई कर सके। तो दोस्तों, आज मैं आपको लेकर आया हूं हिमाचल प्रदेश जनरल नॉलेज के कुछ क्वेश्चन। ये ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपको बुक में बहुत ही कम देखने को मिलेंगे और बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके आने वाले एग्जाम के लिए। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूं, यदि आप पहली बार मेरे यूट्यूब चैनल से जुड़े हुए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को ऑन करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कीजिएगा, ताकि जो भी मैं वीडियो बनाऊंगा उसकी आपको डायरेक्ट नोटिफिकेशन आपके मोबाइल फ़ोन पे आती रहेगी। और दोस्तों, एक और मैं आपको ज़रूरी बात बताना चाहता हूं, हिमाचल प्रदेश पुलिस का जो एग्ज़ाम हुआ है 2010 के बाद जितने भी एग्ज़ाम हुए हैं सभी के मैंने क्वेश्चन पेपर कलेक्ट करके आपके लिए वीडियो बनाई हुई है। वो सभी की वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, आप प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहाँ पे आपको हिमाचल प्रदेश पुलिस की तकरीबन 80 से 100 वीडियो मिल जाएगी। उन्हीं वीडियो में से आपको 2010 से 2020 तक जितने भी एग्ज़ाम हुए हैं पुलिस के, सभी एग्ज़ाम की आपको जो है वीडियो मैंने सॉल्व करके बनाई हुई है। आप उसको एक बार ज़रूर देखिएगा, एक बार नहीं दो बार तीन बार देखिएगा, ताकि आपको समझ आए कि किस प्रकार से पुलिस का जो पैटर्न है वो पहले इजी था और किस प्रकार से वो चेंज हो रहा है। यदि आप 10 साल के लगातार क्वेश्चन पेपर देख लेंगे तो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि 2022 का एग्ज़ाम जो है कितना चेंज होने वाला है। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है आपके लिए, हिमाचल प्रदेश के प्रादेशिक इंजीनियरिंग कॉलेज जो कि हमीरपुर में स्थित है को किस नाम से जाना जाता है? तो आपके पास चार ऑप्शन है, भारतीय तकनीकी संस्थान, राष्ट्रीय प्रयोगशाला केंद्र, राष्ट्रीय तकनीकी संस्थान या केंद्रीय अनुसंधान केंद्र। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, राष्ट्रीय तकनीकी संस्थान यानी कि एन आई टी, इसका जो है राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, कालका शिमला रेलवे लाइन का निर्माण कब हुआ था? तो दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। जो कालका शिमला रेलवे लाइन है इसका निर्माण 2003 में जो है हुआ था। और यदि पूछा जाएगा कि माल ढोने के लिए सबसे पहले कब लागू किया गया था, तो ये 1906 में जो है माल ढोने के लिए लागू किया गया था। अगला है, त्रिलोकनाथ मंदिर जो आपका त्रिलोकनाथ मंदिर है ये आपके किन्नौर, चंबा, मंडी और लाहौल स्पीति, चार ऑप्शन आपके पास दिए हैं। त्रिलोकनाथ मंदिर जो है आपके लाहौल स्पीति में स्थित है। यदि आपको क्वेश्चन पूछता है त्रिलोकपुर मंदिर, आपको ध्यान रखना है त्रिलोकनाथ और एक है त्रिलोकपुर। यदि त्रिलोकपुर पूछता है तो आपको उसके लिए जो है सिरमौर जो है सिलेक्ट करना होगा। नेक्स्ट है आपका प्राचीन कालीन हिमाचल प्रदेश की जानकारी सबसे पहले किस प्राचीन ग्रंथ में मिलती है? तो दोस्तों प्राचीन काल के बहुत सारे ग्रंथ है, किस ग्रंथ में हिमाचल प्रदेश की सबसे प्राचीन जो इतिहास मिलता है? अरण्यक, उपनिषद, ऋग्वेद और पुराण। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपके पास ऋग्वेद में जो है हिमाचल प्रदेश की प्राचीन जो है इतिहास मिलता है। अगला प्रश्न है, सिखों ने कुल्लू के पाल वंश से राज्य गद्दी कब छीनी थी? जो आपके कुल्लू के जो पाल वंश है, पाल वंश यदि पूछा जाता है कि कुल्लू में वह किस वंश का राज था तो वो पाल वंश थे। तो सिखों ने कब छीनी थी? तो ये इसका सही आंसर हो जाएगा आपका 1840 में इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर छः, हिमाचल प्रदेश की कुल्लू रियासत का सबसे शक्तिशाली शासक। जो कुल्लू रियासत थी उसका सबसे शक्तिशाली शासक, चार ऑप्शन है आपके पास, महेश्वर, बहादुर सिंह, जगत सिंह और वीरेंद्र सिंह। तो इसका सही आंसर हो जाएगा जगत सिंह वहाँ के सबसे शक्तिशाली शासक थे। प्रश्न नंबर सात की बात करते हैं, फ्रांसीसी यात्री वर्नियर किस मुगल शासक के समय हिमाचल प्रदेश में आए थे? हिमाचल प्रदेश में कौन आए थे? फ्रांसीसी यात्री वर्नियर। ये किसके समय में आए थे? औरंगजेब, हुमायूं, अकबर और जहांगीर। चार ऑप्शन में से आपका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जहांगीर के समय में हिमाचल प्रदेश में आए थे। अगला प्रश्न है, पहाड़ी लघु चित्रकला का महान चित्रकार माणिक किस राजा के राज दरबार की शोभा थी? जो आपके पहाड़ी चित्रकला के एक महान चित्रकार थे माणिक सिंह, ये है आपके संसार चंद कांगड़ा के राजा, गोपाल सेन मंडी के राजा, श्याम सिंह चंबा के और आनंद चंद बिलासपुर के। तो ये सही आंसर हो जाएगा आपका संसार चंद जो कांगड़ा के प्रसिद्ध राजा थे उनके जो दरबार में माणिक चंद एक पहाड़ी कला का चित्रकार था। प्रश्न नंबर नौ है, हिमाचल सॉरी क्षेत्रफल के अनुसार निम्न में से किस छोटी रियासत का आकार सबसे छोटा था? क्षेत्रफल के हिसाब से पूछा गया यहाँ पे सबसे छोटी जो रियासत है क्षेत्रफल के हिसाब से कौन सी थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जो ये क्वेश्चन है, तो आप इसमें देख सकते हैं इसका जो सही आंसर होगा ये आपके रतेश, कोटी, मधान और घूंड। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा रतेश। रतेश जो है क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे छोटी रियासत थी। अगला प्रश्न है, प्राचीन समय में चंबा रियासत का मुख्यालय कहाँ था? जो चंबा रियासत है उसका मुख्यालय ब्रह्मपुर, सलूनी, चंबा या पांगी। तो चार ऑप्शन में से आपका ब्रह्मपुर यानी कि जिसको अभी भरमौर, वर्तमान में भरमौर कहा जाता है, वो प्राचीन समय में चंबा रियासत का मुख्यालय था। अगला है राजा उग्रसेन के कार्यकाल 1836 से अठारह जो राजा उग्रसेन थे उनका कार्यकाल था अठारह से अठारह में प्रदेश की जो सुकेत रियासत में जन आंदोलन कब हुआ था? जन आंदोलन हुआ था सुकेत, जो कि वर्तमान मंडी में जुड़ा हुआ है, तो ये हुआ था अठारह सौ बासठ में। ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाएगा। आप दोस्तों इसको वीडियो को लगातार दो एक बार तीन बार देखिएगा, तब आपको ये जो क्वेश्चन है बिल्कुल क्लियर हो जाएगी, बिल्कुल आपके माइंड में बैठ जाएगी। अगला प्रश्न है, सांबर राजा और भरतकुल के राजा देवोदास हिमाचल प्रदेश की पहाड़ी में कितने वर्षों तक युद्ध चला? जो आपके सांबर राजा और भरतकुल के राजा देवोदास थे उनके बीच जो युद्ध चला था पच्चीस, तीस, पैंतीस, चालीस। तो इनका जो युद्ध है ये चला था चालीस वर्षों तक लगातार चल चला रहा। अगला प्रश्न, हिमाचल प्रदेश के किस नदी बेसिन में अधिकतम जल विद्युत शक्ति उत्पादन की क्षमता है? सबसे ज़्यादा जो विद्युत शक्ति उत्पादन की क्षमता सतलुज, ब्यास, चंद्रभागा और रावी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका सतलुज। सतलुज में जो है सबसे ज़्यादा विद्युत शक्ति उत्पादन करने की क्षमता है। पूर्वी पंजाब सरकार का मुख्यालय शिमला में उन्नीस सौ सैंतालीस से कब तक बना रहा? उन्नीस सौ सैंतालीस से कब तक बना रहा? इकहत्तर, छियासठ, सत्तावन या तिरपन। तो उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ तिरपन तक बना रहा। अगला प्रश्न है, चंबा जिले में स्थित कुकती वन्य जीव विहार किस क्षेत्र के, कितने क्षेत्र में जो है विस्तृत है? कुकती वन्य जीव विहार यानी कि कुकती जो आपका अभ्यारण्य है ये कितने क्षेत्र में फैला हुआ है? तो इसका सही आंसर होगा सैंतीस हजार आठ सौ छियासी, चालीस हजार सात सौ पचहत्तर, उनतीस हजार आठ सौ छियासी और छत्तीस हजार पाँच सौ पैंसठ। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश में मवेशियों की संख्या लगभग कितनी है? तो इसमें आपका डायरेक्ट बता देता हूँ मैं आपको, ये थी आपकी छियासठ लाख के आसपास है, यह 2011 की जनगणना के अनुसार। और नेक्स्ट है, 2011 की जनगणना के अनुसार सिरमौर जिले की जनसंख्या कितनी थी? तो ये आपके पाँच लाख उनतीस हज़ार आठ सौ पचपन थी। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा जोड़ा गलत है? गलत जोड़ा आपको छांटना है। लामा डल झील धर्मशाला में 11 किलोमीटर दूर। नेक्स्ट है आपका विलिंग घाटी ये आपके बैजनाथ में है, ये भी बिल्कुल सही है। पोंग बांध ज्वाला देहरा में है और चूड़धार सोलन में, ये गलत है। चूड़धार सोलन में नहीं है, चूड़धार सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है आपके लिए, निम्न में से किसका संबंध चंबा से नहीं है? चंबा से देखिए रेणुका का सिरमौर से है और चंबा से नहीं, रेणुका का सिरमौर से, गडासरू लामा और जो खजियार है ये जो है तीनों झीलें कहाँ है? चंबा में स्थित है, रेणुका झील सिरमौर में। इसका सही आंसर रेणुका हो जाएगा। और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न आपके लिए है, हिमाचल प्रदेश में किस जाति के लोग सबसे <coughs> सॉरी अधिक है? सबसे अधिक जो आपके ब्राह्मण, वैश्य, राजपूत या अनुसूचित जाति, तो इसका सही आंसर हो जाएगा राजपूत जाति के लोग सबसे ज़्यादा जो है। यहाँ पूछा है चंबा हिमाचल प्रदेश में किस जाति के, यहाँ पे पूछा कि किस जाति के लोग सबसे ज़्यादा रहते हैं, तो ये आपके राजपूत जाति के लोग सबसे ज़्यादा रहते हैं। तो दोस्तों ये हमारे आज के 20 क्वेश्चन थे हिमाचल से संबंधित। आपको कैसे लगे एक बार आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और दोस्तों यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को आप लाइक कीजिएगा, ताकि मुझे मोटिवेशन मिलती है। जितने ज़्यादा लाइक आते हैं मैं आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो लाने की कोशिश करता हूं। और आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी और जो नेक्स्ट वीडियो है वो आप किस टॉपिक के ऊपर चाहते हैं, मैं आपको उसी टॉपिक के ऊपर नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day.